हेलो फ्रेंस वल्कम टो टेकराइड होप युगाज आप्सलूटली विल आज किस वीडियों दोस्तो हम हेडलाइट बीम को अज़ेस्ट करने वाले हैं मेरे साथ ये बाइक है और इसकी एडलाइट बीम को इसक्रू की यूज से हम इसे करने वाले हैं उपर नीचे देखें ब क्लोकवाइज और एंटी क्लोकवाइज आपको गुमाऊंगा और वहां पर मैंने एक मार्क लगाया हुआ है जब भी एक मिनिट मैं बैक कैमरा ओपिन करता हूं तो दोस्तों हमने बैक कैमरा ओपिन कर लिया है अब आपको स्टार्ट करके बाइक दिखाता हूँ और यह देखिए यह लोबी में इसका और हाई विम पर यह और यहां पर मार्क आपको दिखा देता हूं यह मैंने लगाया हुआ है तो आपको पता चलता रहेगा जब मैं क्लोकवाइज और एंटी क्लोकवाइज गुमाऊंगा यह कहां पर है कैमरा पुक्रों चलिए सबसे पहले अब मैं करके दिखाता हूँ आपको फलोकवाइज में गुमाने वाला हूँ इस इस्क्लू को चलिए फलोकवाइज गुमाते हैं और देखते हैं कि यह उपर निचे कि इजर जाता है वे ज्यां दिधिक्ए गाईज यह फलोकवाइज गुमा रहे हूं है चली स्टाट करते है अगर आप ज्यान से देखें कि दोस्तों तो पी मैं लाइक का वो उपर की तरफ जा रहा हुआ कि लोग वाइज ही घुमा रहा हुआ है जो मार्क हमने लगा है उससे उपर की तरफ जा रहा है भी कि देखें उपर चला गिया है अब देख सते हैं वह जो उपनी मार्क लगाया गया था हमने वह देखिए ये ये वाला है मार्क याज उन अचे उपर चला गिया बेम अब मैं अन्टी कुलाग वाज उसके बराबर फिल लादूँए इसे चलिए अब एंटी क्लोग वाज मैं इसे घुमाता हूँ इस तू को और देखिए ये धीरे-धीरे नीचे आएगा ये देख सकते हैं ये आगिया फिर से नीचे की तरफ देख सकते हैं ये फिर से नीचे की तरफ आगिया है तो इसी कुछ इसी तरह आप इसे clockwise आप करेंगे तो ये उपर की तरफ होगा और anti-clockwise जब गुमाएगे तो ये beam इसकी नीचे की तरफ जाएगी इसी तरह आप adjust कर सकते हैं इसे तो thank you for watching this video दोस्तो कैसा लगा वीडियो जरूर बताइए content अच्छा लगा हो तो चैनल को subscribe किये भी न बिल्गुल न जाईएगा मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए जाये हैं